वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्या ह्यात्मविभूतयः याभिर्विभूतिभिर्लोकांस इमांस्त्वं व्याप्य तिष्ठसि। कह रहा है कि त्वम ही दिव्या आत्मविभूतयः, आप ही अपने दिव्य जो विभूतियां हैं, जो भी आपकी विभूतियां ऐश्वर्य हैं, अशेषेण वक्तुम अर्हसि, संपूर्ण रूप से, यानी कि जो भी आपकी विभूतियां हैं संपूर्ण रूप से कहने में आप ही समर्थ हैं। आपके अतिरिक्त और कोई, क्योंकि देवता न जान पाए, दानव न जान पाए, बड़े बड़े ऋषियों ने आपको जानने का प्रयत्न किया लेकिन वो भी था नहीं लगा पाए। तो ऐसे आपको कौन जान सकता है, लेकिन आप अपने को स्वयं जानते हैं, इसलिए आपकी जितनी भी विभूतियां हैं अपने विभूतियों का आप स्वयं जानते हैं और कहने में भी आप समर्थ हैं, दूसरा कोई कहने में भी समर्थ नहीं है। आपकी उन विभूतियों को, आप उनके ऐश्वर्य को, आपकी माया शक्ति को जानने में और कहने में कोई समर्थ नहीं है, आप कह सकते हैं। वो कौन सी विभूतियां? या भी विभूति भी ईमान लोकान व्याप्य तिष्ठति, जिन विभूति के द्वारा, जिन ऐश्वर्य के द्वारा, जिन माया शक्ति कही है, जो उनकी सर्वज्ञता है, व्यापकता है, उस शक्ति के द्वारा आप समस्त लोकों में व्याप्त हैं। क्योंकि यहाँ तो अभी आप मूर्त रूप में हैं, यहाँ तो हमारे सामने है, लेकिन आप तो विभु हैं। आदिदेवम अजम विभुम अभी कह दिया। तो उस ऐश्वर्य, वो कौन सा आपका ऐश्वर्य है जिसके द्वारा आप संपूर्ण जगत में समाहित हैं और इस समस्त लोक को व्याप्त करके आप स्थित हैं, सब लोकों में व्याप्त हैं, समस्त वस्तुओं में व्याप्त हैं, एक एक परमाणु के अंदर आप विद्यमान हैं। उस विभूतियों को आप कहने में आप स्वयं समर्थ है और कोई समर्थ नहीं है। इसलिए क्या करो, कृपा करके गुहार लगा रहा है भगवान से और कह रहा है कि कथम विद्यामहम योगी त्वाम सदा परिचिंतयन केषु केषु च भावेषु चिंतोसि भगवन मया। कह रहा है कि हे भगवान, हे योगेश्वर, अहम कथम सदा परिचिंतयन त्वाम विद्याम, ऐसी युक्ति बता दीजिए कि आपको मैं कैसे निरंतर चिंतन कर दूं, किस किस रूपों में चिंतन करूं, किस किस भावों में चिंतन करूं, क्योंकि हम तो एक सामान्य मनुष्य हैं, तो सामान्य मनुष्य हैं, हमें लोक में रहना पड़ेगा, तो उस लोक में रहते हुए भी हम आपके भावों से ओतप्रोत हों, आपके चिंतन करते रहें, तो किस प्रकार के चिंतन करने से वह कैसे कैसे कथम सदा परिचिंतन करके किस तरह से आपकी चिंतन सदा बनी रहे और चिंतन करता हुआ त्वाम विद्या मैं आपको जानूं।
आपको समझो कि आपका चिंतन छूटे नहीं, वो किस विधि के द्वारा आपका सदा चिंतन होता रहो। और केसु केसु च भावेशु मया चिंते असी, किस किस भाव में मैं आपकी चिंता कर सकता हूँ, चिंतन कर सकता हूँ, वो भी उपाय बता दीजिए हमको। मेरे को सदा आपका चिंतन करना है, क्योंकि आपने बता दिया है कि सदा चिंतन करे। और तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मरण युद्ध, स्मरण भगवान का सदा होना चाहिए तो आपको बताना पड़ेगा। कृपया करके बताइए कि किन किन भावों से आपका स्मरण करूं, आप कहाँ कहाँ हैं, किन किन रूपों में हैं, कैसे कैसे आपको मैं स्मरण करूं। तो यह प्रश्न बहुत गंभीर प्रश्न है और अच्छा प्रश्न है। केसु केसु च भावेशु चिंत्योसि भगवान मया। और अंतिम बार कह रहा है, विस्तरेणात्मनो योगम विभूतिं च जनार्दन भूयः कथय तृप्तिर्हे शृण्वतो नास्ति मे मृतम। कह रहा है कि हे जनार्दन, आत्मनः योगम च विभूतिं भूयः विस्तरेण कथय। कह रहे कि आपके अपना ऐश्वर्य, आपका अपना विभूतियां, आपका ये योग सामर्थ्य है, इसको विस्तार से कहिए। उत्सुकता बढ़ रही है ना उसके अंदर, जितने जितने भगवान समझा रहे हैं और उत्सुकता बढ़ रही है। और कह रहा है कि इसको और भी विस्तरेण कथया। क्यों कथया? क्योंकि अमृतम शृण्वतः में तृप्ति नास्ति। इस अमृत वचन को सुनकर के मेरे कर्णों को तृप्ति नहीं हो रही, ऐसा लग रहा है कि और बताइए, और बताइए, और बताइए। ये भक्त के लक्षण यही होता है कि भगवान का भजन सुनकर, भगवान की कथा सुनकर, सत्संग सुनकर जो अघाए नहीं, जो तृप्त नहीं होता है, जब भूख और बढ़ती जाए, सत्संग की भूख और बढ़ती जाए, भगवान की चर्चाओं की भूख और बढ़ती जाए, तब समझना चाहिए कि अब भक्ति स्थिर हो रही है। जो तृप्त हो गया बोले कि वो भक्ति में भी प्रवेश नहीं पाया। अध्यात्म से कोई तृप्त हो जाए, भगवान के भजन से कोई तृप्त हो जाए, भगवान के नाम जप, मंत्र जप, ध्यान आदि से तृप्त हो जाए, बोले कि अब हो गया, जप करना था कर लिया, अब कितना करें, भगवान का भजन कर लिया, कीर्तन कर लिया, अब कितना करें, अब उब गया मैं। इस प्रकार के जो उबन वाले हैं उनके अंदर भी भक्ति नहीं आई है। जब व्यक्ति उबे ना और अच्छा लगे, एक घंटा मान लीजिए कीर्तन करे और बढ़ती जाए भूख, नहीं अभी तो अभी तो आना रस शुरू हुआ है। तो इस प्रकार से ऐसे अमृत वचन को सुनने से जिसकी तृप्ति न हो वह वास्तव में भक्त है। इसलिए अर्जुन, क्योंकि भक्त है अर्जुन, और कह रहा है कि मेरे को ऐसे अमृत वचन सुनने से तृप्ति नहीं हो रही, इसलिए विस्तार से कहिए, थोड़ा और विस्तार करिए, और विस्तार करिए। तो भूयः कथय तृप्ति रहे शृण्वतो नास्ति में अमृतम, ऐसे अमृत वचन सुन करके मेरे तृप्ति नहीं हो रही है। भूयः कथय, और विस्तार से कहिए, विस्तरेण आत्मनो योगम, अपने ये योग शक्ति को, अपने ऐश्वर्य को, विभूति को थोड़ा विस्तार से कहिए।
तब भगवान कह रहे हैं, श्री भगवान वाच हंतते कथयिष्यामि दिव्या हि आत्मविभूतयः प्रधान्यतः कुरु श्रेष्ठ नास्ति अंतो विस्तरस्य में। भगवान कहें कि देखो, है कुरुश्रेष्ठ, है कौरव में श्रेष्ठ अर्जुन, अब मैं दिव्या ही आत्मविभूतयः प्राधान्यतः ते कथयिष्यामि। ये मेरी जो दिव्य विभूतियाँ हैं, इसको मैं प्रधान रूपेण ही कह पाऊँगा। प्रधान रूपेण का मतलब मुख्य मुख्य अंश मैं कह पाऊँगा, क्योंकि ऐसे तो मैं वर्षों भर और हज़ारों वर्ष तक ऐसा व्याख्यान करूँ तो पूरा होने वाला है नहीं। और उसे तुम्हारे तुम्हारे काम की भी नहीं, क्योंकि अनंत है, मेरा विस्तार अनंत है। तो उस अनंत विस्तार को, अनंत शक्ति को कहने के लिए अनंत समय लगेगा, उसमें भी पूरा नहीं हो सकता। तो इसलिए मैं तुम्हारे इस गुहार से, तुम्हारे इस प्रेम से मैं द्रवित हूँ, इसलिए प्रधानतः कथयिष्यामि, प्रधान रूपेण ही कहूँगा, मुख्य मुख्य रूप से कहूँगा, क्योंकि मेरा अनंत स्वरूप है, मेरी अनंत विभूतियाँ हैं, अनंत सामर्थ्य, उसको कहाँ तक कहा जा सकता है, मैं स्वयं नहीं कह सकता। भगवान भी अपने आप की विभूतियों को कहने में असमर्थ बता रहे हैं, क्योंकि नहीं कहा जा सकता, कितना कहेंगे। लेकिन हाँ, उतना कह दूँगा जिससे तुम्हारा कल्याण हो जाए, तुम्हारी भक्ति दृढ़ हो जाए, तुम्हारी भावना और दृढ़ हो जाए, इसलिए मैं उतना तो अवश्य ही कह दूँगा। क्यों? क्योंकि नास्ते अंतो विस्तारस्य में, मेरे इस विस्तार का अंत नहीं। ये मेरी विभूतियों का जो विस्तार है, मेरी योग माया है, इसका कहीं अंत नहीं। इसलिए मैं प्रधानतः कथयिष्यामि, मैं प्रधान रूपेण ही अपनी विभूतियों को, जो दिव्य विभूतियाँ हैं, उनको कहूँगा। और कह रहे हैं भगवान, अहमात्मा गुडाकेश सर्वभूताशय स्थितः, अहमादिश्च मध्यम च भूतानामंत एव च। कह रहे कि देखिए मैं कैसा हूँ, हे गुडाकेश, हे अर्जुन, गुडाकेश अर्जुन का संबोधन है। कह रहे कि अहम सर्वभूताशय स्थितः, मैं सब भूतों के हृदय में स्थित हूँ, समस्त प्राणियों के हृदय में स्थित हूँ। और अहम सर्वभूताशय स्थितः आत्मा, ऐसा मैं समस्त भूतों के अंतःकरण में विद्यमान मानो उनकी आत्मा हूँ, आत्मरूप हूँ मैं उनके। जैसे अभी हम अपने आप को ये मानते हैं ना कि मैं, मेरी आत्मा, मैं हूँ, मैं के रूप में अपने को अनुभव करते हैं। आत्मा का जो है समान रूप से कथन जब न्याय और वैशेषिक में समझाया जाता है कि आत्मा की पहचान हम कैसे जाने आत्मा को, तो उन्होंने कहते हैं कि ये जो मैं मैं कह रहा है यही आत्मा। आत्मा तो सबको प्रत्यक्ष है, कैसे? अहमिति के रूप में मैं हूं, इसमें किसी को संशय है?
मैं हूँ अथवा नहीं हूँ ऐसा किसी को संशय नहीं है, या मैं नहीं हूँ शायद ऐसा किसी को नहीं है। मैं हूँ के रूप में सबकी आत्मा प्रत्यक्ष है और अपने को अनुभव करते हैं। तो ये जो मैं रूप है, आत्म रूप है, और जैसे हम अपने आप को आत्मरूप अभी समझ रहे हैं मैं हूँ के रूप में, ऐसे ही साधक योगी उसको आत्मा रूप में अनुभव करता है। उस समय वो अहम ब्रह्मास्मि के रूप में अनुभव करता है। जब अनुभूति होती है तो उस समय नहीं लगता कि मैं उनसे भिन्न हूं, मैं वही हूं। इसलिए ब्रह्मसूत्रकार ने आत्मेति उपगच्छन्ति ग्राह्यन्ति च ऐसा सूत्र दिया कि योगी लोग उसको किस रूप में ग्रहण करते हैं? आत्मा के रूप, अपने आत्मा, वो मेरी आत्मा है। जब अनुभव होता है तो ऐसे ही होता है। तो मैं सब भूतों के अंदर हृदय में रख कर स्थित मानो मैं उसकी आत्मा हूं। और यही नहीं, भूतानाम आदि ही, भूतों का आदि हूं मैं, शुरुआत हूं, मेरे से ही सारे भूतों की उत्पत्ति हुई है। मैं भूतों का आदि कारण हूं, मेरे से ही भूतों की उत्पत्ति हुई है। और मध्यम च, मध्य ही मैं ही हूं। अभी जो वर्तमान में मध्य, मध्य मतलब इनका पालन पोषण हो रहा है, तो ये पालन पोषण करने वाला मैं ही हूं। मैं इनकी उत्पत्ति करने वाला, जन्म देने वाला भी मैं ही हूं, और इनका पालन पोषण करने वाला भी मैं ही हूं। और अहमेव अंतः, मैं ही इनका अंत भी हूं। अंत में, सृष्टि के अंत में सबको मैं प्रलय में ले जाता हूं, अथवा बीच बीच में मृत्यु को देकर अंत करता रहता हूं। तो मैं इन समस्त भूतों का आदि हूं, मध्य हूं, अवसान हूं, अंत हूं। तो आदि, मध्य और अवसान ये तीनों मैं ही हूं। मेरे से उत्पत्ति होती है, मेरे से स्थिर है और मेरे में लीन हो जाए। अब चूंकि ये तो मूल भाव है, ये तो मूल भाव है, इस मूल भाव के अतिरिक्त अर्जुन ने कहा कि केशु केशु च भावेशु, किन किन भाव में मैं आपको भजन करूं, किन किन भाव में देखूं, कैसे कैसे कहां कहां पर मैं आपको वो भावना करूं, क्योंकि हमको तो आलम्बन चाहिए। हाँ, हालांकि आप सर्वव्यापक हैं, लेकिन वो सर्वव्यापक तो अदृश्य है, अतीन्द्रिय है, हम देख नहीं पाते। ज्ञान चक्षु से भले ही वो जब ज्ञान होवे तो ज्ञान चक्षु से उसको हम देख सकते हैं, परंतु प्रायः जब व्यवहार में रहते हैं तो वह सर्वव्यापक अतीन्द्रिय तत्व नहीं समझ में आता। तो हमको कोई ऐसा बताइए जिससे हमारा भाव और दृढ़ होता चला जाए। यानी कि हम इंद्रियों में वर्तन कर रहे हैं, इंद्रियों के धरातल पर जी रहे हैं व्यवहार में, और उसी व्यवहार में जीते जीते हमारा भाव भी ब्रह्ममय हो जाए। तो उसके लिए कुछ आलम्बन बताइए जिससे हमारे और भाव दृढ़ होता जाए, निरंतर आपकी ही स्मृति रहे। तो भगवान अब यहाँ से प्रारंभ कर रहे हैं और कह रहे हैं, आदित्यानाम अहम विष्णुर्ज्योतिषाम रविरंशुमान मरीचि मरुतामस्मि नक्षत्राणाम अहम शशि।
करेंगे आदित्या नाम हम विष्णु, मैं आदित्यों में विष्णु हूँ। बारह आदित्य होते हैं पुराणों में और उपनिषदों में भी अलग प्रकार से आदित्य की चर्चा है। तो उन बारह आदित्यों में मैं विष्णु हूँ। श्रेष्ठता का प्रतिपादन करते हैं कि जहां जहां भी श्रेष्ठ चीज दिखाते हैं, क्योंकि भावना श्रेष्ठ चीज में ही आती है। जो सबसे श्रेष्ठ होगा भाव वहीं पर बनेगा, निकृष्ट में तो बनेगा नहीं। तो इसलिए भगवान ने यहाँ पर कहा कि मैं बारह आदित्यों में कौन सा हूँ? विष्णु हूँ। और कहा भगवान आगे, ज्योतिषाम अंशुमान रवि ही, जितने भी चमकीले पदार्थ हैं, ज्योति वाले प्रकाश वाले हैं, उन प्रकाश वालों में मैं ये जो चमकता हुआ सूर्य है, रश्मि वाला जो सूर्य है, ये मैं हूं। यहां भावना करो, क्योंकि मेरे से ही प्रकाश आ रहे हैं। कहा है उपनिषदों में, भयाद अग्निस्तपति भयाद तपति सूर्य भयाद इंद्रस्य वायुस्य मृत्युर्धावति पंचमा। मेरे ही भय से ही हैं सब हैं भयभीत। भयाद अग्निस्तपति, मेरे भय से अग्नि तप रही है, जला रही है। भयाद तपति सूर्य, मेरे भय से सूर्य तप रहा है। भयाद इंद्रस्य वायुस्य, मैं मेरे भय से ये इंद्र बरसात कर रहे हैं, मेरे भय से वायु बह रहा है। मेरे भय से मृत्युर्धावती पंचमा, मृत्यु से सब डरते हैं, लेकिन मृत्यु मेरे से डरती है। कल किसको लेना है, आज किसको लेना है, दौड़ रही है सबको मारने के लिए। मृत्यु क्या करती है? आज इसको मृत्यु देना, कल इसको, एक एक सेकंड में कितने लोगों की मृत्यु, कितने जीवों को देनी है, दौड़ रही है, उसका भी चैन नहीं है। यमराज को कहते हैं चैन नहीं है। वो ऐसे पोस्ट हैं कि वहां पर आलस से क्या कोई गुजारा ही नहीं है। एक क्षण आलस से करेंगे मामला गड़बड़ा जाएगा। एक एक सेकंड में कितने हजारों लाखों जीवों को लेना है, फुर्सत नहीं है मृत्यु को। तो मृत्युर्धावती पंचमा, मृत्यु से सब डरते हैं और मृत्यु भी जिससे डरता है। इसलिए कहा जाता है कि जाके डर भय कहूं भय होई, जिसके भय से भय को भी भय लगता है, वैसे परमात्मा है। तो कह रहे हैं कि इन रूपों में देखो मैं ही तो हूं, इन रूपों में मैं ही हूं, मैं प्रकाशमानों में सूर्य हूं। उनचास मरुतगणों में मैं शशि हूं, मरीचि हूं। उनचास मरुतगणों की चर्चा आती है शास्त्रों में, उनमें मैं क्या हूं? मरीचि हूं। नक्षत्राणाम अहम शशि, नक्षत्रों में मैं चंद्रमा हूं, शशि हूं। और आगे कह रहे हैं, वेदानाम साम वेदोस्मि देवानामस्मि वासवः इंद्रियाणाम मनश्चास्मि भूतानामस्मि चेतना।
करेंगे वेदों में मैं सामवेद हूँ। गीति परक होने से सामवेद को कहा है, क्योंकि सामवेद गायन परक है और गीत सबको अच्छा लगता है। गाया जाए तो गान सबको अच्छा लगता है। ऐसे वही बात बोली जाए और एक गीत रूप में बोली जाए तो गीत अच्छा लगता है। इसलिए गीत होने का गीता है, भगवान ने ये गीता गाई है, ऐसा कहा कि गीता गाई है भगवान, कहा है ऐसा नहीं, गाया है। तो वेदानाम सामवेदोस्मि, वेदों में मैं सामवेद हूँ। हालांकि पिछले बात कहते कि मैं चारों वेद में ही हूँ, ऋग साम यजुरेव च, लेकिन यहाँ पर विशेषता इसे दिखा रहे हैं क्योंकि भक्ति में क्या होता है, भक्ति में गाया जाता है और सामवेद गान परक है। इसलिए भक्तों के लिए मानो मैं सामवेद हूँ। सामवेद के स्वर मधुर लगते हैं, कारण प्रिय लगते हैं, सुनने में अच्छे लगते हैं। तो ऐसे अच्छाइयाँ दिखाने भगवान के वेदों में मैं सामवेद। इसका मतलब ये नहीं समझना चाहिए कि ये सब भगवान कर रहे हैं, बाकी चीज नहीं है, ऐसा नहीं है। एक भाव दिलाने के लिए कि इन इन रूपों में देखोगे, जगत में जब तुम्हारी दृष्टि जाएगी तो जगत में तो बहुत प्रकार की चीजें और भी देखने को मिलेंगी, निकृष्ट चीजें भी देखने को मिलेगी, उत्कृष्ट चीजों को भी देखने को मिलेगी। तो उसमें से जो उत्कृष्ट है उसको मैं तुम्हें दिखा रहा हूं ताकि तुम्हारा भाव बने, क्योंकि तुमने कहा था केसु केसु च भावेशु चिंतोषि भगवान मया, मैं किन किन भावों में आपकी भावना को, किन किन रूपों में आपकी भावना करूं, तो इन इन रूपों में करो, भावना बनाओ। एक एक को पकड़ करके उपासना की जा सकती है, इसमें से एक एक को, या जहां भी देखो मेरे को याद करो, स्मरण करो, मैं ही हूं। तो इसलिए इसका मतलब कि यही है भगवान, बाकी नहीं है भगवान। तो क्योंकि सबका देखिए, सब भूतों का आदि हूं मैं, सब तो मेरे से ही उत्पन्न होते हैं, लेकिन भाव बनाना है तो भाव उत्कृष्ट में ही बनता है। ये चर्चा वेदांत में विस्तार से आती है कि भगवान के तो बहुत सारे गुण हैं, भगवान के क्रूर रूप भी हैं, कुछ ऐसा भयानक डरावने स्वरूप भी है, आगे दिखाएंगे डरावने स्वरूप जिसको देखकर व्यक्ति कांप जाए, ऐसे स्वरूप भी है भगवान के। तो कह रहे हैं कि कैसे करे उपासना? उपासना में यदि उन उन स्वरूपों को देगा तो साधक ही डर जाएगा, भक्त ही डर जाएगा। ऐसे ऐसे वेदों में कहा गया है कि वो फोड़ देगा, वो चम, वो चमड़ी उतार देगा, वो तोड़ फोड़ कर देगा, ऐसे पापियों के लिए वचन है। वो उल्टा लटका कर जला देगा, चमड़ी उतार देगा, ऐसे ऐसे भगवान के मतलब जो भयानक स्वरूप है उसका भी वर्णन आता है। तब वहां पर आचार्यों ने कहा, महर्षियों ने कहा कि ऐसे भगवान के स्वरूप का ध्यान नहीं किया जाता है, वो क्योंकि भगवान से जुड़ना होता है तो उसमें जो सौम्य गुण होते हैं भगवान के, उन्हीं गुणों का ध्यान धरा जाता है, उन्हीं का बार बार चिंतन किया जाता है। क्रूर रूप यदि करेंगे तो तो पापियों को डराने के लिए है, भक्तों के लिए वो थोड़े रूप है। वह तो पापियों को डराने के लिए, उनको सही मार्ग दिखाने के लिए वह क्रूर रूप है, भयानक रूप है भगवान के।
लेकिन भक्तों के लिए तो सौम्य रूप है, इसलिए भक्तों को उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए। हालांकि पाप से बचने के लिए उनको ध्यान रखना चाहिए, पाप से बचें, क्योंकि पाप करेंगे तो फिर पकड़ लेंगे भगवान और फिर वैसे ही व्यवहार करेंगे पापियों की भांति। इसलिए उस रूप को भी कभी-कभी ध्यान में रखना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है कि समग्र रूप भक्त जो है केवल भगवान को नहीं दिव्य रूपों को और सौम्य रूपों का गुणों का ध्यान धरता है, इसलिए क्योंकि जुड़ना होता है। और इसलिए कहा जाता है कि भाई भगवान कृपालु हैं, दयालु हैं, वो क्षमावान हैं, क्षमाशील हैं। तो ऐसा करते करते क्या होता है, कभी कभी व्यक्ति गलत करता है, अपने वासनाओं के अनुसार चलता है, फिर कहता है भगवान क्षमा कर देंगे क्योंकि दयालु हैं, कृपालु है। तो कहेंगे कि ऐसे भी क्षमा नहीं करेंगे, फिर वो रूप भी ध्यान में रखना चाहिए। पापों से बचने के लिए भगवान के क्रूर रूप भी जो है ध्यान में रखना चाहिए साधक को। नहीं तो ठीक है, भगवान कृपा कर देंगे, परंतु पापों से बच करके जब भगवान की भक्ति करते हैं तब क्षमा कर देते हैं। पाप करते हुए भगवान की भक्ति करते हैं तब नहीं छोड़ते भगवान। इसलिए इतना कठोर हृदय, इतना तो ब्रेक लगाना ही पड़ता है कि अब पाप नहीं करेंगे आगे से, और फिर उसके बाद भक्ति शुरुआत करें, तब भगवान माफ कर देते हैं पिछले वाले पाप। नहीं तो बीच बीच में पाप भी करें और फिर भगवान से कहें कि माफ कर दें, आप तो कृपालु हैं, हमसे गलतियां हो जाती है। तो कहें कि इतनी भी गलतियां सब जानते भी हो कि पापों से निवृत्त होकर के मेरी भक्ति की जाती है, पाप छोड़ो। क्योंकि भगवान ने कहा अपिचेत सुदुराचार भजते माम अनन्य भाग। तो सुदुराचार का मतलब क्या कि पूर्व में किया था सुदुराचार, अब नहीं है सुदुराचारी। क्योंकि क्यों? क्योंकि सम्यक व्यवस्थित हो हिस्सा, अब समस्त दुराचरणों का त्याग करके उसकी बुद्धि दृढ़ हो गई है। तो इसलिए वो रूप भी, भयानक रूप भी काम आते हैं साधक के लिए, पाप से बचने के लिए। डर जाते कि नहीं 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 ये करेंगे तो भगवान फिर छोड़ेंगे नहीं। तो भक्ति के लिए तो भगवान के सौम्य रूप ही काम आते हैं। कभी कभी उन रूपों का जहाँ पाप हावी होवे अंतःकरण में, मन में, तो उस समय वो ध्यान करने से फिर डर जाता है व्यक्ति पापों से। तो वेदानाम सामवेदोस्मि देवानाम अस्मि वासवः। मैं देवताओं में क्या हूं? देवताओं में मैं इंद्र हूं। देवताओं में मैं इंद्र हूं, क्योंकि इंद्र के पास सबसे ज्यादा ऐश्वर्य होता है। तो देवताओं में मैं इंद्र हूं और इंद्रियाणाम मनश्चास्मि, इंद्रियों में मैं मन हूं, क्योंकि मन ही समस्त इंद्रियों को चलाता है। यदि मन कहीं और हो तो आंखें देख नहीं सकती, मन यदि और हो तो कान सुन नहीं सकता, मन यदि कहीं और हो तो आप भोजन कर रहे हैं, रस ही नहीं आएगा जिह्वा से।
तो इसलिए मन के माध्यम से इंद्रियाँ अपने विषयों को ग्रहण करती हैं, अन्यथा नहीं कर सकती। इसलिए इंद्रियों का जो मुखिया है, वो मन है। इसलिए भगवान ने कहा कि इंद्रियों में मैं मन हूँ। भूतानामस्मि चेतना। मैं प्राणियों में जो है, मैं जीवनी शक्ति, मैं मैं चेतना हूँ, आत्मा हूँ। प्राणियों में जो है, समस्त भूत प्राणियों में जो चेतना है ना ये चेतनता, ये जो ज्ञान रूपता, अनुभव शक्ति, जो जीवनी शक्ति जो दिख रही है, वो मैं हूँ। समस्त प्राणियों में जो संजीवनी शक्ति है, वो मैं हूँ। और आगे कह रहे हैं रुद्राणाम शंकरश्चास्मि वित्तेशो यक्ष रक्षसाम वसूनाम पावकश्चास्मि मेरुः शिखरिणाम अहम। कहने के एकादश रुद्रों में मैं शंकर हूँ। भगवान शंकर हूँ, एकादश रुद्रों में मैं शंकर हूँ। और यक्ष राक्षसाम वित्तेश, यक्ष और राक्षसों में मैं वित्तेश, यानी कि वित्त का ईश जो है कुबेर कुबेर मेरा ही रूप है। अहम वसुनाम पावक आठ वसुओं में मैं अग्नि पावक हूँ। शिखरिणाम मेरु अस्मि, और पर्वत शिखरों में मैं सुमेरु हूँ। सुमेरु जो है सबसे ऊँचा पर्वत माना जाता है और प्रसिद्ध है सुमेरु। वहाँ जहाँ पर दिव्य देव, देवी देवताओं का जहाँ पर वास माना जाता है, ऐसा जो है मेरु पर्वत मैं हूँ। और आगे भी कह रहे हैं, पुरोधसाम च मुख्यम माम विद्धि पार्थ बृहस्पतिम। सेनानी नाम हम स्कंद सरसामस्मि सागर। कहने के पुरोधसाम मुख्यम बृहस्पतिम, पुरोहितों में मैं जो मुख्य बृहस्पति हूँ, क्योंकि देवताओं का पुरोहित जो है वो भगवान बृहस्पति है। तो मैं पुरोहितों में कौन सा हूँ? बृहस्पति हूँ। वो माम विद्धि, मेरे को ही जान। तो पुरोहितों में सबसे श्रेष्ठ बृहस्पति हैं, वो मुझको ही जान। और हम सेनानी नाम स्कंद, सेनापतियों में, क्योंकि एक से एक सेनापति होते हैं तो सेनापतियों में स्कंद अर्थात कार्तिकेय, भगवान शंकर के पुत्र जो कार्तिकेय हैं, वो सेनानियों में मुख्य है, उनके जैसे सेनापति नहीं हुए। तो कह रहे हैं कि सेना, सेनापतियों में मैं स्कंद कार्तिकेय हूँ और सरसाम सागर अस्मि, और जलाशयों में मैं सागर हूँ, समुद्र हूँ। तो मेरा ही स्वरूप समझो। और आगे कह रहे हैं कि महर्षिणाम भृगुरहम गिराम्यस्मेकमक्षरम यज्ञानाम जप यज्ञोस्मि स्थावराणाम हिमालय।
कह रहे हैं कि महर्षियों में भृगु हूँ। भृगु महर्षि को सबसे श्रेष्ठ माना है भगवान ने, अपना ही रूप माना है कि महर्षिणाम भृगु हम गिराम्यस्म एकम अक्षरम। मैं शब्दों में, गिराम अर्थात शब्दाम, शब्दों में मैं क्या हूँ? एक अक्षर हूँ। एक अक्षर क्या है? ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म। तो जो एकाक्षर ओम है, ओमकार है, प्रणव है, वह एक अक्षर में, मतलब कोई एक अक्षर का कोई शब्द हो तो ओम है, वो मैं। तो वह मैं ओमकार मैं हूँ। और यज्ञानाम जपयज्ञोस्मि, यज्ञों में मैं जप यज्ञ हूँ। समस्त यज्ञों में जो है जप यज्ञ को भगवान ने आपको उत्कृष्ट बताया कि मैं जप हूँ, क्योंकि मनुस्मृति में भी ये वचन आता है कि जप नैव संसिद्धेत ब्राह्मणा नात्र संशय कुर्यन्नवा नया कुर, नवा कुर्यान मैत्रो ब्राह्मण उच्यते। कि वह ब्राह्मण जो है, ब्रह्मवेत्ता, ब्रह्म को जानने वाला मुमुक्षु जो है, वह जप नैव संसिद्धेत ब्राह्मण नात्र संशय, वो जप से ही संसिद्ध हो जाता है। कुरियन अन्यन नवा कुर्यात, वो बाकी अग्निहोत्र करे अथवा न करे, केवल जप से ही संसिद्धि को प्राप्त कर लेता है, भगवान को प्राप्त कर लेता है, इसमें कोई संशय नहीं है। इसलिए भक्ति की जो सबसे विशेष बात है, सबसे अन्यतम अंग जो है वह है जप। भक्ति का सबसे अन्यतम अंग क्या है? जप है। इसलिए भगवान कहें, क्योंकि यहाँ भक्ति योग की शुरुआत हो चुकी है, भक्तों के लिए सब कह रहे हैं, भक्तों के भाव की वृद्धि के लिए ये सब प्रकरण शुरू किए हैं भगवान ने। तो इसलिए मैं समस्त यज्ञों में क्या हूँ? जप यज्ञ। जप को यज्ञ कहा, यज्ञ कई प्रकार के हैं, तो जप को भी एक यज्ञ कहा। तो यज्ञानाम जप यज्ञोस्मि स्थावराणाम हिमालय, स्थावरों में मैं हिमालय हूँ। स्थिर रहने वाले जो पदार्थ हैं उसमें मैं क्या हूँ? हिमालय हूँ। और अभी आगे कह रहे हैं, अश्वत्थ सर्ववृक्षाणाम देवर्षीणाम च नारदः गंधर्वाणाम चित्ररथः सिद्धानाम कपिलो मुनि। कह रहे हैं कि सब वृक्षों में मैं अश्वत्थ हूँ, पीपल, पीपल का वृक्ष हूँ मैं, क्योंकि पीपल को बहुत पवित्र और शुद्ध बनाता है, ऐसे वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। तो मैं वृक्षा वृक्षों में पीपल हूँ, अश्वत्थ हूँ। देवर्षिणाम च नारद, देवर्षियों में मैं नारद हूँ। देवों के ऋषि देवर्षि होते हैं, तो देवर्षियों में मैं कौन सा ऋषि हूँ? नारद हूँ। गंधर्वाणाम चित्ररथ, गंधर्वों में गंधर्व एक योनि होती है, उसमें कह रहे हैं कि मैं चित्ररथ हूँ, चित्ररथ नाम का गंधर्व हूँ। और सिद्धा नाम कपिलो मुनि, सिद्धों में मैं महर्षि कपिल हूँ, जिन्होंने सांख्यशास्त्र का व्याख्यान किया। तो इस प्रकार से भगवान यहाँ पर अपने विभूतियों का वर्णन कर रहे हैं, आगे और करेंगे। मुख्य मुख्य रूप से जो विभूतियों का वर्णन, श्रेष्ठता का प्रतिपादन करते हुए इसको आगे और जारी रखेंगे। आज की कक्षा को हम यहीं पर विराम देते हैं, शेष अगले अंक में। ओ शांति शांति शांति।